Good evening everyone, welcome to civil services study. UPPCS की टेस्ट सीरीज चल रही है नेक्स्ट ईयर के लिए, प्रैक्टिस करते रहिएगा। हमने तीन टेस्ट इसमें कंप्लीट किए हैं, हिस्ट्री उसमें कवर कर रहे हैं हम, और हिस्ट्री में भी एंशिएंट हिस्ट्री। ये जो टेस्ट होगा वो साइंस का होगा, ठीक है, उससे इतर होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Playlist इस टेस्ट सीरीज़ की बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो भी नया टेस्ट आएगा एग्ज़ाम तक, वहाँ तक पहुँच सकते हो। इस टेस्ट सीरीज की फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो आप, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है? पेप्सिन, रेनिन, म्यूसिन, टाइलिन। देखिए पेप्सिन एक प्रोटीन पाचक एंजाइम है तो ये तो होगा नहीं। म्यूसिन और टाइलिन जो हैं ये लार में होते हैं और भोजन को चिकना बनाने का काम करते हैं। ये जो रेनिन है यहाँ पर, ये दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है, बी है इसका आंसर। तो दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला जो एंजाइम है वो रेनिन है, जो दूध की क्रियाशील, जो दूध की घुलनशील प्रोटीन केसीन को ठोस एवं घुलनशील कैल्शियम पैराकेसिनेट में परिवर्तित करके दूध को दही के रूप में जमा देता है। तो रेनिन का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू पर अजय, निम्नलिखित में से मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है इनमें से? देखिए वैसे तो ऑक्सीजन सर्वाधिक पाया जाता है, लेकिन ऑप्शन में नहीं है। लोहा, सोडियम, फास्फोरस, नाइट्रोजन, इनमें नाइट्रोजन सर्वाधिक होगा, डी है इसका आंसर। तो मानव शरीर में मुख्य रूप से छह तत्व पाए जाते हैं, जिनमें ऑक्सीजन का भार है पैंसठ प्रतिशत, कार्बन का है अठारह प्रतिशत, नाइट हाइड्रोजन का दस प्रतिशत, नाइट्रोजन का तीन प्रतिशत, तो नाइट्रोजन आंसर हो जाएगा। कैल्शियम का एक दशमलव चार प्रतिशत और एक दशमलव एक प्रतिशत है फॉस्फोरस का। ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं U P P C S two thousand two four के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, निम्नलिखित को सुमेलित करेंगे। यह है केमिकल नेम विटामिन के और यह है विटामिन, विटामिन बी बारह, vitamin B one, vitamin E, vitamin B two. देखिए राइबोफ्लेविन जो है वो विटामिन बी टू का केमिकल नेम है और टोकोफेरॉल जो है वो विटामिन ई का है, thiamine vitamin B one, cyanocobalamin vitamin B बारह। तो ए का हो जाएगा फोर और बी का हो जाएगा थ्री, ए का फोर बी का थ्री यानी सी। तो विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वो रेटिनॉल है, विटामिन बी वन का थायमिन, विटामिन बी टू का राइबोफ्लेविन, विटामिन बी बारह cyanocobalamin, vitamin C ascorbic acid, D का कैल्सीफेरॉल और ई का है टोकोफेरॉल और के का है फाइलोक्विनोन। ये इंपॉर्टेंट है सारे के सारे, हमेशा याद रखिएगा इस चीज़ को, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर अजय, निम्नलिखित यौगिकों, निम्नलिखित में से यौगिकों के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? वसा को, हार्मोन को, प्रोटीन को या विटामिन को?
इसका आंसर है डी विटामिन। देखिए, विटामिन एक ऐसा यौगिक है जो सहायक आहार कारक भी है और इस विचार को स्पष्ट करने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे? Frederick Gowland Hopkins. Question number five पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किसके अवशोषण में विटामिन सी मदद करता है? बताइए, किसके अवशोषण में विटामिन सी जो खट्टे फलों से प्राप्त होता है, जिसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है, वो मदद करता है? आयरन, ठीक है, आयरन के अवशोषण में जो है विटामिन सी मदद करता है, तो ए है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सा है? प्रकाश संश्लेषण हेतु सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश जो है वो लाल प्रकाश है। तो लाल प्रकाश, लाल रंग के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है वो सबसे अधिक होती है, क्योंकि लाल प्रकाश क्लोरोफिल द्वारा सर्वाधिक मात्रा में अवशोषित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए, प्रकाश संश्लेषण क्रिया प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है? सूर्य का प्रकाश, ऑक्सीजन, जल, कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए सी ओ टू चाहिए, एच टू ओ चाहिए, सूर्य का प्रकाश चाहिए, ऑक्सीजन तो खुद ही बना लेंगे इन तीनों से पौधे। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे जो है हरे रंग वाले अंगों जैसे कि पत्ती द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु से कार्बन डाइऑक्साइड तथा भूमि से जल लेकर जटिल खाद्य पदार्थों जैसे कि कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन गैस को रिलीज करते हैं। तो ऑक्सीजन की ज़रूरत है नहीं, खुद ही बना रहे हैं वो। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किसी पारिस्थितिक तंत्र में अपघटक की पहचान कीजिए। अपघटक यानी डिकम्पोजर, ठीक है, जो सड़े गले और मरे हुए कार्बनिक पदार्थों को, मतलब जटिल पदार्थों को कार्बनिक पदार्थों में तोड़ देते हैं। जीवाणु, कवक, कीट, वायरस, यानी बैक्टीरिया, फंगस और जो कीट यानी छोटे सूक्ष्मजीवी हैं मिट्टी में, और वायरस। किसी पारिस्थितिक तंत्र में अपघटक डिकम्पोजर कीट है यानी छोटे सूक्ष्मजीवी, कवक है, जीवाणु है यानी बैक्टीरिया, लेकिन वायरस नहीं है। वायरस को एलिमिनेट कर दीजिए तो वन टू थ्री इसका आंसर हो जाएगा डी सी। तो अपघटक क्या होते हैं? अपघटक जो है मृत कार्बनिक पदार्थों को छोटे घटकों में तोड़ते हैं जिनका वायुमंडल में पुनर्नवीकरण किया जा सकता है, और वे जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल कार्बनिक यौगिकों, कार्बन डाइऑक्साइड, लवण आदि में तोड़ देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कीट, जीवाणु, कीट और कवक, यानी फंगस, कीट, फंगस, इंसेक्ट और बैक्टीरिया जो है ये किसी पारिस्थितिक तंत्र में डिकम्पोजर हैं। ठीक है, इस तरह से चलता है ना। सबसे पहले प्रोड्यूसर यानी उत्पादक, ये हरे पौधे होते हैं, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में भोजन बनाते हैं। इनको खाने वाले कौन हो गए? प्राइमरी कंज्यूमर यानी प्राथमिक उपभोक्ता, जो इनको खाएगा वो हो गया सेकेंडरी उपभोक्ता, फिर उसके बाद टर्सरी उपभोक्ता, यानी प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता और तृतीयक उपभोक्ता। इन सभी को इन सभी को खाद बनाने वाला कौन? डिकम्पोजर। अपघटक यानी ये तीनों, जीवाणु, कीट, कवक। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित हार्मोन्स में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन्स है? एंडोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन, थायरोक्सिन, एस्ट्रोन। देखिए, थायरोक्सिन तो महिला में भी पाया जाता है, पुरुष में भी पाया जाता है, थायराइड ग्लैंड से निकलता है। टेस्टोस्टेरोन पुरुष हार्मोन्स है और एंडोस्टेरोन भी एक पुरुष हार्मोन्स है। यहाँ स्त्रीलिंग हार्मोन्स है एस्ट्रोन, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो एस्ट्रोन एक स्त्रीलिंग हार्मोन्स है, टेस्टोस्टेरोन पुरुष हार्मोन्स है। पुरुष हार्मोन्स एंड्रोन को एंडोस्टेरोन भी कहा जाता है, तो एंडोस्टेरोन और टेस्टोस्टेरोन ये दोनों पुरुष हार्मोन्स हो गए। थायरोक्सिन हार्मोन्स की बात करें तो थायराइड ग्लैंड से स्रावित होता है और उपापचय क्रियाओं को नियंत्रित करता है और महिला और पुरुष दोनों में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दस, गुस्से और घृणा का केंद्र मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित में से किस भाग में अवस्थित है? अग्र मस्तिष्क, हाइपोथैलेमस, मेड्यूला या ऑप्टिक लोब में? देखिए, गुस्सा हो गया, घृणा हो गया, प्यास हो गई, भूख हो गई, ताप नियंत्रण, इन सब का केंद्र जो है हाइपोथैलेमस में है और इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, बी है इसका आंसर। तो भूख, प्यास, ताप नियंत्रण, घृणा, रक्तदाब, जल के उपापचय, पसीना, गुस्सा आदि का केंद्र बिंदु मस्तिष्क में हाइपोथैलेमस होता है। यह अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होने वाला हार्मोन्स का नियंत्रण करता है, होने वाले हार्मोन्स का नियंत्रण करता है कौन? हाइपोथैलेमस। यानी hunger, thirst, temperature control, hatred, body, blood pressure और वाटर मेटाबॉलिज्म, स्वेटिंग, एंगर, इन सभी का जो है केंद्र बिंदु कहाँ होता है? हाइपोथैलेमस में। और हाइपोथैलेमस अंतःस्रावी ग्रंथियों से स्रावित होने वाले जो हार्मोन्स हैं उसको नियंत्रित करता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। उस वैज्ञानिक का नाम बता दीजिए जिसने यह खोज की थी कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है। फादर ऑफ जेनेटिक्स तो मेंडल को कहा जाता है। इसका answer option number C, sir Ronald Ross. तो सर रोनाल्ड रास ने यह पता लगाया कि मलेरिया रोग रोग जो है वो प्लाज्मोडियम नामक एक एक कोशिकीय प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। और प्लाज्मोडियम के वाहक का काम कौन करता है? मादा एनाफिलीज मच्छर, जिसके लिए रोनाल्ड रास को 1902 में मिला था नोबेल पुरस्कार। और डेंगू पूछ ले तो डेंगू वो वायरस के द्वारा। मच्छर कौन सा है? एंडीज। बारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा वायरस द्वारा होता है? डिप्थीरिया, मलेरिया, हैजा, हेपेटाइटिस।
हैजा एक बैक्टीरियल डिसीज़ है, डिप्थीरिया भी बैक्टीरियल है, मलेरिया प्रोटोजोआ से यानी मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से, तो वायरल हो गया हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस बी। तो हेपेटाइटिस, उसमें भी हेपेटाइटिस बी एक संक्रामक रोग है जो हेपेटाइटिस बी नामक वायरस के कारण होता है। इस रोग के कारण यकृत यानी लीवर में सूजन तथा जलन पैदा हो जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए, समुद्री घास निम्नलिखित में से किस तत्व का मुख्य महत्वपूर्ण स्रोत है? यह प्रश्न दो तीन तरीके से पूछा जा सकता है। ये पूछा गया था अभी चौदह तारीख को जो यूपीपीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा हुई थी वर्ष दो हज़ार तेईस वाली, इसका उत्तर आयोडीन है। तो समुद्री घास लेके पूछ ले, ठीक है, समुद्री वेट लेके पूछ ले यानी खरपतवार लेके पूछ ले, या शैवाल पूछ ले, समुद्री शैवाल निम्नलिखित में से किसके महत्वपूर्ण स्रोत हैं? तो इन तीनों प्रश्नों का उत्तर एक ही है, वो है आयोडीन। तो आयोडीन का मुख्य तथा महत्वपूर्ण स्रोत समुद्री घास जैसे कल्प, नौरी आदि हैं। नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? इस तरह के प्रश्न एग्जाम्स में आते हैं तो बोनस अंक दिला कर जाते हैं और कभी गलत नहीं करना इनको। इसका उत्तर है माइटोकॉन्ड्रिया, ऑप्शन नंबर बी। तो माइटोकॉन्ड्रिया जीवाणु तथा नीली हरी शैवाल को छोड़कर शेष सभी सजीव पादप एवं जंतु कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य में अनियमित रूप से बिखरे हुए कोशिकांगों को कहा जाता है। श्वसन की क्रिया प्रत्येक जीवित कोशिका के कोशिका द्रव्य एवं माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है और श्वसन संबंधित प्रारंभिक क्रियाएँ कोशिका द्रव्य में होती हैं तथा शेष क्रियाएँ माइटोकॉन्ड्रिया में होती हैं। चूँकि क्रिया के अंतिम चरण में अधिकांश ऊर्जा उत्पन्न होती है, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? पावर हाउस, कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। आरबीसी यानी लाल रक्त कणिकाएँ मुख्यतः बनती हैं, कहाँ पर बनती हैं ये? ये बनती हैं बोन मैरो में और मरती कहाँ पर हैं? स्प्लीन यानी प्लीहा में, जिसको कब्रिस्तान कहा जाता है आरबीसी का। तो लाल रक्त कणिकाएँ यानी रेड ब्लड कॉर्पसल्स अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में विकसित होती हैं तथा मनुष्य के शरीर में लगभग 120 दिन का इनका जीवन काल होता है। तिल्ली यानी स्प्लीन पुरानी रक्त कोशिकाओं को नष्ट करने का कार्य करता है। एक प्रश्न बड़ा पूछा जाता है एग्जाम्स में, बहुत पूछा गया एसएससी में, रेलवे में, कि जो आरबीसी का कब्रिस्तान है वो क्या कहा जाता है? उसको स्प्लीन या प्लीहा कहा जाता है, ठीक है, जहाँ पर ये नष्ट होती हैं, ठीक है, पुरानी होकर नष्ट हो जाती हैं। और बनती कहाँ पर है? बोन मैरो में। समुद्री खरपतवार निम्नलिखित में से किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो एक ये भी तरीका है प्रश्न के पूछे जाने का, उत्तर इसका वही आयोडीन। समुद्री शैवाल करके पूछ ले तो उसका भी आंसर आयोडीन है। देखिए, समुद्री खरपतवार समुद्र के नितल में स्थित बहुकोशिकीय शैवाल है, ये आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत है। किसका? आयोडीन का।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर जो हीरा और ग्रेफाइट के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? ग्रेफाइट और हीरा कार्बन तत्वों से बने होते हैं, वे कार्बन के अपरूप हैं, ये दोनों के दोनों, ठीक है। और ग्रेफाइट और हीरा समान रासायनिक गुण दिखाने में सक्षम हैं, ये सारे के सारे करेक्ट हैं। देखिए हीरा और ग्रेफाइट बिल्कुल कार्बन तत्वों के बने होते हैं, कार्बन के अपरूप हैं, ठीक है। और ग्रेफाइट और हीरा समान रासायनिक गुण दिखाने में सक्षम है, बिल्कुल ये सारे के सारे करेक्ट हैं। सी है, डी है इसका आंसर। तो ग्रेफाइट और हीरा जो है कार्बन तत्वों से बने होते हैं, कार्बन के अपरूप हैं, और ग्रेफाइट और हीरा समान रासायनिक गुणधर्म दिखाने में सक्षम है, इस प्रकार वे समान रासायनिक परिवर्तन दिखा सकते हैं। और ग्रेफाइट जो है वो कार्बन परमाणुओं की चादरों या परतों पर मौजूद होता है, जो एक दूसरे से सहसंयोजक बंध से बंधे होते हैं। हीरा में कार्बन परमाणुओं की एक प्रबल त्रिआयामी व्यवस्था होती है और यह कठोर प्रकृति का होता है हीरा, ठीक है। अगर इससे रिलेटेड एक और प्रश्न इस तरह से पूछ लिया जाए तो हीरा और ग्रेफाइट के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? उनकी विद्युत चालकता समान होती है, उनकी क्रिस्टल संरचना समान होती है, उनकी कठोरता का स्तर समान होता है। कौन सा इसमें करेक्ट है? देखिए हीरा अधिक कठोर है ग्रेफाइट से, तो गलत है स्टेटमेंट। उनकी क्रिस्टल संरचना भी समान नहीं होती, उनकी विद्युत चालकता भी समान नहीं होती, केवल एक ही चीज़ समान है, रासायनिक गुणधर्म उनके समान होते हैं। तो इस बार आंसर डी है, कोई भी सही नहीं है। तो कार्बन परमाणुओं की अलग अलग व्यवस्था और बंधन के कारण ग्रेफाइट और हीरा में समान स्तर की कठोरता नहीं हो सकती, ठीक है। ग्रेफाइट में दुर्बल आबंध होता है और यह पाउडर के रूप में मौजूद होता है, जबकि हीरा एक प्रबल आबंध है और कठोर ठोस होता है, और इस प्रकार वे कठोरता और क्रिस्टल संरचना का समान स्तर नहीं बना सकते, ठीक है। इस प्रकार उनमें समान विद्युत चालकता नहीं होती। तो हीरा और ग्रेफाइट में विद्युत चालकता समान नहीं होती, कठोरता दोनों की अलग अलग होती है, ठीक है। और क्या था एक ऑप्शन, ठीक है, समान क्रिस्टल संरचना भी नहीं होती उनकी। तो समानता क्या है फिर उन दोनों में? रासायनिक गुणधर्म उनके समान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित पर विचार करेंगे। श्वसन क्रिया, ठीक है, पेंट को सुखाना, लोहे में जंग लगना, कांच के गिलास को तोड़ना। उपरोक्त में से कौन से रासायनिक परिवर्तन के एग्जाम्पल हैं? रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण कौन कौन से? देखिए श्वसन क्रिया जो रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है ये, लोहे में जंग लगना भी रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, और कांच के गिलास का तोड़ना ये तो फिजिकल है, मतलब भौतिक परिवर्तन है, और पेंट को सुखाना भी भौतिक परिवर्तन है। केवल एक और चार वाला ऑप्शन है, ठीक है, तो ए हो जाएगा इसका आंसर।
देखिए, रासायनिक परिवर्तन एक स्थायी परिवर्तन है, ठीक है, जिसमें नए पदार्थ बनते हैं। मतलब जो पुराना पदार्थ है वो चला गया, अपनी मूल अवस्था में नहीं आ सकता। जैसे मैं लोहे में जंग लग गई तो लगी गई, वो तो फिर वापस अपनी वास्तविक स्थिति में थोड़ी आ सकता है, ठीक है। कोयले का जलना, कोयला जल गया तो जल गया। रासायनिक परिवर्तन स्थायी होता है और सरल भौतिक विधि द्वारा उत्क्रमित नहीं किया जा सकता। रासायनिक परिवर्तन में ऊष्मा या प्रकाश के रूप में ऊर्जा का आदान प्रदान होता है। रासायनिक परिवर्तन के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? लोहे में जंग लगना, लकड़ी का जलना, लकड़ी जल गई तो जल गई, वास्तविक स्थिति में थोड़ी आ पाएगी। श्वसन क्रिया, मोमबत्ती का जलना, एक पौधे की वृद्धि, ठीक है, ये सब रासायनिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन की बात करें तो भौतिक परिवर्तन एक ऐसा परिवर्तन है जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता है। एक भौतिक परिवर्तन अस्थायी और उत्क्रमणीय होता है, जबकि रासायनिक परिवर्तन स्थायी था, ठीक है। भौतिक परिवर्तन में मूल पदार्थ के रासायनिक संगठन में कोई परिवर्तन नहीं होता है, जैसे कि गीले कपड़े सुखाना, पानी का जमना, ग्लास, कांच के ग्लास को तोड़ना और पेंट को सुखाना, ठीक है। पानी जम जाएगा, बर्फ़ बन जाएगी, फिर टेम्परेचर उसका बढ़ा दो तो वो फिर से पानी बन जाएगा, और बढ़ा दो तो वाष्प बन के उड़ जाएगा, ठीक है। गीले कपड़े सूख के फिर से गीला कर दो उनको। बीसवां प्रश्न है, वह विटामिन जो हार्मोन्स की तरह काम करता है और कैल्शियम का अवशोषण करता है, इनमें से कौन सा है? Vitamin B, vitamin D, vitamin E, vitamin C. वह विटामिन जो हार्मोन्स की तरह काम करता है, एक प्रश्न तो यही हो गया इतना, ठीक है, और साथ ही ये भी जुड़ा हुआ है इसमें, और कैल्शियम का भी अवशोषण करता है, विटामिन डी है ये, और विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल। तो विटामिन डी जो है वो गुर्दे यानी किडनी द्वारा निर्मित एक हार्मोन्स है, और लिवर और किडनी विटामिन डी को सक्रिय हार्मोन्स में परिवर्तित करते हैं, जिसे कैल्सिट्रॉल कहा जाता है। विटामिन डी मुख्य रूप से रक्त में कैल्शियम की एकाग्रता को नियंत्रित करने में मदद करता है और यह मजबूत हड्डियों के विकास के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो इसका answer option number B, vitamin D, यानी वह विटामिन जो हार्मोन्स की तरह काम करता है वो क्या है? Vitamin D. तो ये साइंस के प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। नेक्स्ट टेस्ट में हम जो हिस्ट्री अपनी एंशिएंट चल रही है उसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे। धन्यवाद।